इंग्लैंड में पढ़ने के लिए साल की फीस होती है बीस लाख रुपए।
ओ बाय गॉड।
हम काट देंगे उसको, दो महीने के लिए पढ़ने चले जाओ।
अच्छा।
सोलह साल का बालक जा सकता है, दसवीं पास जा सकता है, बिना आइल्स के भी जा सकता है, आप अंग्रेजी पढ़ने जा सकते हैं।
बड़ी मतलब मेरे लिए बड़ी एक बहुत बड़ी चीज़ बहुत छोटी चीज़ दाम में दे रहे हैं आप।
जी,
मुझे ये सुन के यकीन नहीं हो रही बात।
गरीब लोगों के लिए प्रोडक्ट बनाया है, वो लोग जो पैसे अफोर्ड नहीं कर सकते, जिनके पास 20 लाख 25 लाख रुपए नहीं है, वो 4 लाख रुपए अपने बैंक में डाल के उसकी स्टेटमेंट दे दें हमें।
नमस्कार सर, जय श्री राम।
जय श्री राम।
कनाडा में सर दिन ब दिन रूल चेंज होते जा रहे हैं।
जी
ऑस्ट्रेलिया ने कैपिंग इंट्रोड्यूस कर दिया है।
जी,
यूएसए में इंटरव्यू आता है, इंटरव्यू क्लियर नहीं होता। तो अगर एक स्टूडेंट जाना चाहता है कम पैसों में, कम बजट में, आसान तरीके से, कहाँ जा सकता है सर?
4 लाख रुपए में इंग्लैंड जा सकता है पढ़ने के लिए।
वो कैसे?
अक्सर हम लोग खाना खाने जाते हैं, रात को लोग डिनर करने जाते हैं,
हम्म। हम्म।
डिनर में सूप लेते हैं। सूप कभी भी कोई आदमी पूरा सूप नहीं मंगाता, वन बाई टू मंगाते हैं।
हम्म। हम्म।
एक सूप आता है,
उसको दो में डिवाइड कर।
उसको दो लोग पीते हैं।
हम्म।
एक समय था
हम्म।
दो कप चाय को
कटिंग चाय जैसे बोलते थे।
दो बटा चाय लाओ, चार ले आओ। इंग्लैंड में पढ़ने के लिए साल की फीस होती है बीस लाख रुपए।
ओ बाय गॉड।
हम काट देंगे उसको, दो महीने के लिए पढ़ने चले जाओ।
अच्छा।
दो महीने का वीज़ा मांगो कि मुझे दो महीने के लिए इंग्लैंड में पढ़ने जाना है।
बस दो महीने। हम्म। ऐसा क्या पढ़ने जाएंगे दो महीने में जो पढ़ लेंगे?
इंग्लिश पढ़ने जाएंगे, मार्केटिंग पढ़ने जाएंगे, फाइनेंस पढ़ने जाएंगे, बिजनेस पढ़ने जाएंगे।
ओके।
जो चीज़ आप एक साल के लिए पढ़ने जाते हो वही चीज़ आप दो महीने के लिए पढ़ने जाओगे।
हम्म। एक साल की पढ़ाई दो महीने।
इसे कहते हैं short term studies.
Okay.
England की सारी यूनिवर्सिटियों में पढ़ाई जाती है।
हम्म हम्म।
आप किसी भी शहर में पढ़ने के लिए जा सकते हैं।
हम्म।
जिस कॉलेज यूनिवर्सिटी में आपका कोई रिश्तेदार, कोई भाई बहन पढ़ रहा है, उसी कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए जा सकते हैं।
ठीक है।
सर्टिफिकेट प्रोग्राम होते हैं, आप मार्केटिंग पढ़ सकते हैं, आप फाइनेंस पढ़ सकते हैं, एचआर पढ़ सकते हैं, आप साइबर सिक्योरिटी पढ़ सकते हैं।
हम्म। सिर्फ दो महीने के लिए?
दो महीने पढ़ो, चार महीने पढ़ो, जितना आपके पास बजट है उतने पैसों में पढ़ो। हम ये ऑफ़र लेके आए हैं उन लोगों के लिए जिनके पास पैसों की कमी है। अब साल की फीस हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता।
हम्म। बहुत महंगी है जी, आपने बीस लाख।
बंदा कहता है जी मुझे एक बार भेज दो, मैं वहाँ जाके देखूंगा, मुझे अच्छा लगा तो आगे पढ़ लूँगा, नहीं पढ़ा लगा तो वापस आ जाऊँगा।
तो आगे पढ़ लूँगा। हम्म। अप फ्रंट कॉस्ट कम है।
सो UK के अंदर जो छः महीने से कम की पढ़ाई होती है उसे शॉर्ट टर्म स्टडी वीज़ा बोला जाता है।
हम्म।
इसके अंदर जो एम्बेसी की वीज़ा एप्लीकेशन फ़ीस होती है वो पंद्रह हज़ार रुपया होती है। जो नॉर्मल स्टडी वीज़ा की एप्लीकेशन फ़ीस है उस पर दो लाख रुपया लगता है।
हम्म।
ये सारा मामला चार चार लाख रुपए में निपट जाएगा।
हम्म हम्म।
चार लाख में पढ़ाई की फ़ीस भी है, हमारी फ़ीस भी है, एम्बेसी की फ़ीस भी है, सारी फीसें बीच में है।
अच्छा, आप आपकी भी फीस बीच में
चार लाख रुपए में सब कुछ निपट जाएगा और एक से डेढ़ महीने में बंदा इंग्लैंड चला जाएगा।
बहुत बड़ी चीज़ का बहुत कम रेट बता रहे हैं सर आप।
जी, क्योंकि बच्चा कम कम समय के लिए जा रहा है। पूरी दुनिया में इंग्लिश पढ़ी जाती है, बोली जाती है, वो यूके से शुरू होती है।
हाँ जी।
आप इंग्लिश पढ़ने जाइए, इंग्लिश कल्चर के जाइए, नर्सिंग करने जाइए, फाइनेंस के लिए जाइए, एचआर के लिए जाइए। सोलह साल का बालक जा सकता है, दसवीं पास जा सकता है, बिना आइल्स के भी जा सकता है, चूँकि आप अंग्रेजी पढ़ने जा सकते हैं।
बड़ी मतलब मेरे लिए बड़ी एक बहुत बड़ी चीज़ बहुत छोटी चीज़ दाम में दे रहे हैं आप।
जी,
मुझे ये सुन के यकीन नहीं हो रही बात।
गरीब लोगों के लिए प्रोडक्ट बनाया है, वो लोग जो पैसे अफोर्ड नहीं कर सकते,
हाँ हाँ।
जिनके पास 20 लाख 25 लाख रुपए नहीं है, वो चार लाख रुपए अपने बैंक में डाल के उसकी स्टेटमेंट दे दे हमें।
तो इसमें पढ़ने कौन जा सकता है? दसवीं बारहवीं ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन क्या होना चाहिए बच्चे के पास?
बंदे के पास हमारा नंबर होना चाहिए जो स्क्रीन पे दिया गया है।
हाँ हाँ।
इस नंबर पे आदमी फ़ोन करे, हमारे साथ समय बनाइए, मुझे मिलिए आके।
ठीक है जी।
दसवीं पास बच्चा बिना आइल्स के जा सकता अगर उसको अंग्रेज़ी पढ़ने जाना है।
हाँ हाँ।
अगर किसी को फाइनेंस पढ़ना है, एचआर पढ़नी है, गोरे लोगों में बैठ के पढ़ना, फिर तो इंग्लिश चाहिए।
अगर उसको
यहाँ पे हर चीज़ का हल है।
फिर आइल्स चाहिए। हम्म।
आप दो महीने के लिए जाओ, चार महीने के लिए जाओ, छः, जितने आपके पैसे पैसे हैं उतने महीने के लिए चले जाओ।
हम्म।
बेसिकली लोग वीज़ा लेना चाहते हैं, लोग विदेश में घूमना चाहते हैं, एक्सप्लोर करना चाहते हैं।
हम्म।
हम कम बजट पे लेके आए हैं
हम्म।
उन लोगों के लिए जो आर्थिक रूप से कमज़ोर है।
documents क्या क्या चाहिए होंगे सर इसमें?
दसवीं का सर्टिफिकेट चाहिए, पासपोर्ट की कॉपी चाहिए, तीन से चार लाख रुपए बैंक में जमा करा के उसकी स्टेटमेंट देंगे, कुछ नहीं चाहिए और।
मतलब मतलब फंड तीन से चार लाख के फंड में भी काम हो जाएगा।
जी, चार लाख रुपया फंड दिखाएंगे, उसी पे वीज़ा हो जाएगा, वीज़ा के बाद पैसे देने हैं।
फंड के साथ साथ माता पिता की कुछ आईटीआर भी चाहिए?
आमदनी का आमदनी का प्रूफ लगेगा।
आईटीआर भी लगेगी।
जी, अगर किसी की उम्र पैंतीस चालीस साल है, आदमी नौकरी करता है, वो भी पढ़ने के लिए जा सकता है।
हम्म। सर दोबारा से बताइए पैंतीस।
किसी की उम्र पैंतीस से चालीस साल है, वो आदमी नौकरी करता है, वो भी पढ़ने के लिए जा सकता है, छः महीने तक की पढ़ाई होगी उसकी।
हाँ। मतलब गैप भी एक्सेप्टेड है।
जो कोई नौकरी करता है उसी से रिलेटेड पढ़ाई होगी।
हम्म। ओके।
कोई कोई आईटी कंपनी में काम करता है, उसके लिए प्रोजेक्ट मैनेजमेंट होगा।
स्टडी का गैप चल जाएगा पर हम्म।
कोई फाइनेंस में एचआर में काम करता है उसके लिए मार्केटिंग का, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का कोर्स होगा।
ये आप कहाँ से लाते हो ऐसे प्रोडक्ट?
देखिए, हमें लोगों के लिए काम करना है। आज समस्या क्या है, पैसे नहीं है लोगों के पास।
हम्म। हम्म।
कम पैसों पे प्रोडक्ट है, शॉर्ट टर्म स्टडी वीज़ा इसे कहते हैं। ये दो महीने में आदमी जा सकता है। जिसको भी जाना है स्क्रीन पे नंबर है, इस नंबर पे कॉल करें और हमें दफ्तर आके मिले।
इसमें कुछ चीज़ों का अगर कुछ खास ध्यान रखना हो किसी ने, कुछ हो आपके माइंड में कि पहले आप उनको समझाना चाहते हो कि ये चीज़ों का ध्यान रखें, ये वीज़ा अप्लाई करने से पहले या वीज़ा मिलने के बाद, कुछ है ऐसा?
जी। देखिए, जो सबसे इसमें इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ध्यान देने वाली ये है कि आपको वीज़ा तो मिल जाएगा, वीज़ा के बाद क्या करना है आपने?
हम्म। वही।
आपको वहाँ पे रहना है, आपका पच्चीस से तीस हज़ार रुपये रहने का खर्चा आएगा महीने का।
हम्म। हम्म।
अगर आप गरीब हैं, आपको दो तीन चीज़ें समझनी है, आपको पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करनी है वहाँ पे, आप टैक्सी से नहीं घूम पाएंगे।
हम्म।
आपको खाना खुद बनाना है, आप बाज़ार का खाना नहीं खा पाएंगे, क्योंकि अगर आप खर्चने पे आए तो आप दो लाख रुपए महीना खर्च लोगे, क्योंकि आप कमज़ोर हो, आपको काम भी करना है, काम ढूंढना भी है, अपने खुद को खुद को भी संभालना है, ठंड भी बहुत है, रहने के लिए घर भी चाहिए।
हम्म। हम्म।
आज UK में सबसे बड़ी समस्या अकोमोडेशन की है। पैसे तो आप कमा लोगे, रहने के लिए जगह ही नहीं है।
हम्म।
जिसको भी जाना है तैयारी करके जाना है।
हम्म।
ये सारा का सारा काम हम दो महीने में कर देंगे, इससे आपका शौक़ पूरा हो जाएगा।
हम्म।
जिसको भी जाना है हमें फ़ोन करके मिले, कोई आइल्स की समस्या नहीं इसमें, कोई पढ़ाई लिखाई ज़्यादा नहीं चाहिए। बहुत सारे लोग यूएई में हैं, दुबई से हैं, सऊदीया से हैं, कतर से हैं, वो भी अप्लाई कर सकते हैं।
हम्म। तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं सर?
कोई भी आदमी जा सकता है।
नहीं, उनको अप्लाई करने यहाँ आना पड़ेगा, वहीं से अप्लाई कर सकते हैं?
दसवीं पास वहीं से अप्लाई होगा, ऑनलाइन अप्लाई होगा, वहीं से पासपोर्ट पे वीज़ा लगेगा, वहीं से चले जाएंगे आदमी।
ऑनलाइन अप्लाई होगा वहीं से।
इसके लिए चार लाख रुपए के करीब आपको बैंक में दिखाना पड़ेगा। जो आपकी आमदनी के प्रूफ है वो लगेंगे, आपके नहीं आपके माता पिता के लगेंगे। अक्सर बहुत सारे बच्चे बारहवीं में फेल हो जाते हैं किसी हादसे के कारण, तो गलत संगत में चल जाते हैं।
हाँ जी।
ऐसे बच्चे सुधरना चाहते हैं, ऐसे बच्चों के लिए फाउंडेशन कोर्स होता है जिसमें बारहवीं की पढ़ाई दोबारा पढ़ाई जाती है UK के अंदर।
हम्म। हम्म। ओके।
सो किसी भी पार्ट में जाना UK के, बंदा हमें दफ्तर आके मिले, हम दो महीने में ये काम करा दें।
काफ़ी काफ़ी ही एक ऑडियंस के फेवर में प्रोडक्ट है सर ये।
देखिए, होता क्या है कि लोगों को ना बाहर जाना है, कम पैसों पे जाना है। आज मैं यहाँ से आपका बीस लाख रुपये भरवा दूँ, उससे अच्छा मैं आपका चार लाख भरवा के भेजूँ, आपको अच्छा लगेगा आप आगे पैसे दे देना, नहीं अच्छा लगेगा यार वापस आ जाना।
हम्म। हम्म, पहले इस्तेमाल करें।
चार लाख रुपए में आपको इंग्लैंड का वीज़ा मिल रहा है, आप उसी काम का बीस लाख रुपए किसी को क्यों दे रहे हैं?
ये तो है, बेवकूफ़ी वाली बात है वो तो।
और दो महीने में काम हो जाना सर। तो जो भी आदमी जाना चाहता है, मेरी उसको विनती है फ़ोन करें, हमें मिले दफ्तर में।
अच्छा लगा। हम्म। धन्यवाद सर।
धन्यवाद।